साथियों नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं, ये देखिए ये जो काप दिखाई दे रहा है इसके शरीर पे आप देखिए किस तरह की गांठें बन गई है। तो आज हम इसके बारे में डिटेल से जानने वाले हैं, तो आप वीडियो को स्किप करके ना देखें, वीडियो को पूरा देखें। यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथियों बात करते हैं हमारे इस channel new DODIYA VETS CLUB पर एमपीडी, जिसको कि हम मिडिल पटेला डेस्मोटोमी बोलते हैं, शरण बोलते हैं, लंगड़ी टांग बोलते हैं, के ऑपरेशन की प्रैक्टिकली क्लासेस चल रही है। यदि आपको सीखना हो तो स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं इस नंबर पर आप संपर्क करें। देखिए हम बात करते हैं, ये जो काप दिखाई दे रहा है इसके शरीर पर आप गांठें देखिए कितनी बड़ी हो गई है। यह लम्पी स्किन की लास्ट स्टेज है, इसमें पशु बहुत ज़्यादा गंभीर अवस्था में चला जाता है और ऐसी कंडीशन हो जाती है, सांस करने लगता है, हाई टेम्परेचर देखने को मिलता है। साथियों यह लगभग लगभग बहुत ज़्यादा फैल गई है और लगभग लगभग गोवंशी पशु जितने भी है, केटल जितने भी है, उनमें बहुत भयंकर तरीके से फैली हुई है और हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा केस देखने को मिल रहे हैं। लगभग लगभग हर तरह के पशुओं में देखने को मिल रही है और भैंस में भी देखने को मिल रही है और इतनी ज़्यादा गठानें हो गई है। ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, गले में भी इतनी सूजन आ गई है, पशु परेशान हो रहे हैं, आँख से पानी टपक रहा है, खड़े होने में असमर्थ हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा दिक्कत देखने को मिल रही है। ऐसे केस हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। छोटे बड़े लगभग सभी तरह के केटल इसकी चपेट में आ चुके हैं और एक वायरल डिजीज़ है, यह वायरल के द्वारा फैली हुई है, जो कि केटल गौवंशी पशु जितने भी है उनमें ज़्यादा फैली हुई है। साथियों इसमें क्या रहता है, शरीर में गठान हो जाती है, जैसा कि हम आपको दिखा रहे हैं, और पशुओं की आंखों से पानी टपकता है, मुंह से पानी टपकता है, पशु में टेम्परेचर देखने को मिलता है, गठानें बड़ी-बड़ी हो जाती है, कभी छोटी दिखाई देती है, पशु लंगड़े हो जाते हैं, सूजन आ जाता है। यह हमें रोज़ देखने को मिल रहा है। साथियों lumpy skin disease LSD जिसको कि हम बोलते हैं, ये देखिए इसकी बड़ी-बड़ी गांठें हमें देखने को मिलती है और इसका यदि समय रहते ट्रीटमेंट नहीं करते हैं या सही से ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो ऐसे पशुओं की मृत्यु बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है और ऐसे केस हमने देखे हैं बहुत ज़्यादातर मृत्यु हो रही है। ये देखिए आप, ये जो काप दिखाई दे रहा है इसके शरीर को देखिए, पूरे शरीर पर गांठें हो गई है, बहुत ज़्यादा हो गई है, पशु परेशान है, सांस कर रहा है, खाना पीना बंद कर देता है, हाई टेम्परेचर देखने को मिलता है, कभी-कभी तो दस्त लग जाती है और पशु परेशान होते हैं। यदि आप समय रहते ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो ऐसे केस को ठीक कर लेंगे। और ऐसे केस का ट्रीटमेंट भी यही है साथियों, ऐसे पशुओं की आप इम्यूनिटी बढ़ाइए। यदि आप पशुओं की इम्यूनिटी बढ़ा लेते हैं तो आप ऐसे केस को ठीक कर लेंगे। इन सब पशुओं में वैक्सीन लग चुकी थी, उसके बाद भी हमें यह देखने को मिल रही है। तो इनका वायरल का एक ही ट्रीटमेंट है, यदि आप समय रहते ट्रीटमेंट करवा लेते हैं, इम्यूनिटी बढ़ा देते हैं तो ऐसे केस को ठीक कर लेंगे। अब हम बात करते हैं, यदि आपको ऐसे केस देखने को मिले तो ऐसे केस का क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। तो जब भी हमें ऐसे केस देखने को मिले, सर्वप्रथम हमें आयरमेक्टिन का जो इंजेक्शन आता है, आयरमेक्टिन इथिकल इंजेक्शन लेना है और हमें पशुओं की बॉडी वेट के हिसाब से एक एम एल पचास किलो बॉडी वेट के हिसाब से लगता है। तो सर्वप्रथम बड़े छोटे लगभग सभी पशुओं में हमें आइवरमेक्टिन इंजेक्शन का प्रयोग करना है। हमने ये देखा है, अभी तक इसका रिजल्ट देखा है, जिस पशु में हमने लगाया है उसमें आराम मिला है, बीमारी को वहीं रोका जा सकता है। वैक्सीन जहाँ काम नहीं कर रही है वहाँ पर आइवरमेक्टिन इंजेक्शन काम कर रहा है। तो आप सर्वप्रथम ऐसे पशुओं में आइवरमेक्टिन इंजेक्शन दे और आठ दिन बाद फिर दोहरा दे। यदि आप ये दो बार लगा देते हैं तो ऐसे केस को आप पूरी तरीके से रिकवर कर लेंगे। इसके बाद हमें एविल इंजेक्शन आता है एंटी एलर्जिक, वो भी हमें बॉडी वेट के हिसाब से, वजन के हिसाब से लगाना है। बड़े छोटे पशुओं में आप इसका प्रयोग वजन के हिसाब से कर सकते हैं। इसके बाद हम अगला इंजेक्शन लॉन्ग एक्टिंग जो इंजेक्शन आता है एंटीबायोटिक, उसका प्रयोग कर सकते हैं। इसमें एनरोफ्लॉक्सासिन का अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। हम दस परसेंट का ही उपयोग कर रहे हैं, तो आप पशुओं के वजन के हिसाब से उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद यदि पशुओं में ज़्यादा गंभीर समस्याएं देखने को मिल रही है तो निमोसलाइड पैरासीटामोल का जो इंजेक्शन आता है आप उस इंजेक्शन का प्रयोग करें, या मेलोक्सिकाम पैरासीटामोल का जो इंजेक्शन आता है आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इन इंजेक्शन का यदि आप प्रयोग करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथियों, यह एक वायरल डिजीज़ है। यदि आप वायरल के हिसाब से ट्रीटमेंट करते हैं तो हमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिले मिलेगा और आप ऐसे केस को ठीक भी कर लेंगे। तो इस तरीके से आप चार इंजेक्शन का प्रयोग करके देखिए। हमें आइवरमेक्टिन एक बार लगाना है और ये एंटीबायोटिक इंजेक्शन और एनाल्जेसिक इंजेक्शन, एंटीबायोटिक इंजेक्शन जो आते हैं इनका प्रयोग आप तीन दिन तक कर सकते हैं और ऐसे केस में हमने रिजल्ट पाया है और ऐसे केस को ठीक किया जा सकता है। इसके बाद आप ऐसे पशुओं की इम्यूनिटी बढ़ाते रहिए, इनको हल्दी खिला सकते हैं। हल्दी एक एंटीबायोटिक है, उसको खिलाना बहुत फ़ायदेमंद साबित हुआ है। तो पशुओं में आप पाँच से सात दिन तक हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं। घाव हो जाए उस पर लेप भी लगा सकते हैं और ऐसे केस को ठीक किया जा सकता है। तो साथियों, लम्पी स्किन का यह ट्रीटमेंट बहुत कारगर साबित हुआ है। तो आप इस ट्रीटमेंट का प्रयोग करके देखें, आपको बेहतरीन से बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।